नमस्कार सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel Piyush Mishra 13 पर। और आज हम बात करने वाले हैं एक और रहस्य के बारे में महाभारत का। आ, कल हमने बात किया था या हमारे पिछले वीडियो में हमने बात किया था जो Kaurava के बारे में अच्छी तरह से हमने जाना था। आज हम जानेंगे कुरु वंश के बारे में, हम अच्छी तरह से जानेंगे। तो वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ वीडियो को एंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियोस को नोटिफिकेशन बिल्कुल आपको टाइम पर मिल जाए। वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स और relatives के साथ ताकि हमारा चैनल ग्रो कर सके। तो और वीडियो को प्लीज़ प्लीज़ एंड तक देखिए, आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए। तो आप सिर्फ सब आ, हमारे वीडियो हर वीडियोस को एंड तक देखिए अच्छी तरह से और सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए जितना भी हो सके हमारे वीडियो को ताकि हमारे चैनल ग्रो कर सके। तो शुरुआत करते हैं। कुरु वंश, हम आ, हर कोई जानता है कि जो महाभारत में कुरु वंश का एक प्रमुख भूमिका था और महाभारत जो है वो वो केंद्रित है कुरु वंश की ओर। तो हम आज जानेंगे कि उनका वंश वंश रेखा किस प्रकार का था। तो पहले थे कुरु के कुरु वंशज थे शांतनु, महाराज शांतनु, और उनकी पहली पत्नी थी गंगा। और गंगा जब उन्होंने आठ पुत्रों को डुबा दिया नदी में, उनके उसके बाद जो नौवा या आठवां पुत्र, सात पुत्र डुबा देने के बाद जो आठवां पुत्र था वो भीष्म था और वह जन्म हुआ। और कुछ समय बाद गंगा शांतनु को छोड़कर चले गए उनकी प्रतिज्ञा के कारण। और उस प्रतिज्ञा को अच्छी तरह से जानने के लिए प्लीज़ हमारे जो स्टार्टिंग वीडियोस है हमारे चैनल के उसे प्लीज़ देखिए, आप समझ पाएंगे। और शांतनु की दूसरी पत्नी जो थी वो मत्स्यगंधा थी, सत्यवती। और सत्यवती पहले से पराशर ऋषि पराशर के साथ उन्होंने संगम किया था और उनसे उनके कोख से व्यास नामक एक ऋषि जन्म हुआ था, जिसको हम कृष्ण द्वैपायन के नाम पे भी जानते हैं। और जो शांतनु और सत्यवती के दो पुत्र जन्म हुए, शांतनु एक थे चित्रांगद बड़े पुत्र और छोटे जो थे विचित्रवीर्य। चित्रांगद का कुछ समय के कुछ दिनों के बाद ही या कुछ वर्ष समय के बाद उनका मृत्यु हो गया। और विचित्रवीर्य बहुत समय तक जीवित रहे और वो महाराज बने। और पर भीष्म उनके प्रतिज्ञा के कारण वो महाराज नहीं बने और विचित्रवीर्य बड़े होने तक भीष्म ने संभाला राजकार्य। और विचित्रवीर्य का समय आने पर उन्होंने राज राजकार्य संभाला। और विचित्रवीर्य ने दो पत्नियों से विवाह किया, अंबिका और अंबालिका।
और अम्बी और विचित्रवीर्य और अंबिका के अंबिका के कोख से जन्म लिया धृतराष्ट्र ने, जो कि उनका संगम व्यास के, ऋषि व्यास के साथ हुआ था, क्योंकि विचित्रवीर्य के साथ संग जो विचित्र वीर्य की मृत्यु होने के कारण उस समय अंबिका और अंबालिका का कोई पुत्र नहीं था, इसलिए ऋषि व्यास ने ऋषि सत्यवती के कहने पर ऋषि व्यास ने अंबिका और अंबालिका के साथ संबंध स्थापन किया था। और अंबिका के कोख से धृतराष्ट्र ने जन्म लिया और अंबालिका के कोख से पांडु ने जन्म लिया। और वही धृतराष्ट्र उन्होंने गांधारी के साथ विवाह किया और धृतराष्ट्र और गांधारी के सौ पुत्र जन्म हुए, जो कि सौ Kaurava के रूप में जाने जाते हैं। और एक एक बहन भी उनके जन्म हुई थी जिनका नाम था दुशला। और धृतराष्ट्र ने जब गांधारी के साथ उनका संगम स्थापित नहीं हुआ था और उनके जो पुत्र जन्म नहीं हो रहे थे, इसके कारण उन्होंने वैश्य के साथ, एक वैश्य के साथ उन्होंने संबंध स्थापन किया था और उनके कोख से युधिष्ठिर नामक एक पुत्र उन्होंने जन्म लिया था। और जो पांडु है पांडु ने कुंती से और माद्री से दोनों से विवाह किया था और कुंती के कोख से तीन पुत्र जन्म हुए, यानी कोख से तो नहीं, पर उन्होंने जो प्रार्थना, उन्हें जो वर मिला था उसी के हिसाब से, और माद्री को भी उन्होंने वो मंत्र प्रदान किया। और उसके बाद उन्होंने भगवान का स्मरण करते हुए युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव पांच पुत्र जन्म है। कुंती से तीन पुत्र, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन और माद्री से नकुल और सहदेव। और जो पांच, पांचों पांडव ने एक पत्नी से विवाह किया जिनका नाम था द्रौपदी। और द्रौपदी के पांच पुत्र थे। युधिष्ठिर और द्रौपदी के पुत्र थे प्रतिविंध्य, और भीम और द्रौपदी के पुत्र थे सुतसोम, अर्जुन और द्रौपदी के पुत्र थे श्रुतकीर्ति, नकुल और द्रौपदी के पुत्र थे शतानिक, और सहदेव और द्रौपदी के पुत्र थे श्रुतकर्मा। और अर्जुन ने सुभद्रा एक और पत्नी के साथ विवाह किया था सुभद्रा, और सुभद्रा के अर्जुन और सुभद्रा के कोख से जन्म लिया था अभिमन्यु ने। और अभिमन्यु और अभिमन्यु ने उत्तरा से विवाह किया था, जो कि अर्जुन की शिष्या थी। अभिमन्यु उत्तरा से विवाह किया और उनके कोख से परीक्षित नामक एक पुत्र जन्म हुआ। और परीक्षित ने माद्रावती या इरावती भी हम जिनको जानते हैं उनके साथ विवाह किया और उनके कोख से जन्मजय नामक एक पुत्र जन्म हुआ। और यही था जो पूरा वंश रेखा जो पांडव और Kaurava का कुरुवंश। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन है जो बगल में उसको प्रेस भी कीजिए ताकि हमारे चैनल के नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स और relatives के साथ ताकि हमारे चैनल ग्रो कर सके। और आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।